हेलो दोस्तों, M R S C technician में फिर से एक नए वीडियो के साथ आपका दोस्त अफजल आलम। आज का जो हमारा वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग Vrf system के बारे में जानने वाले हैं। इसके पहले भी हम तीन वीडियो बना चुके हैं Vrf system पर, जिसमें introduction of Vrf system, types of Vrf system, उसके बारे में हम बताए हैं। तो अगर आप उस वीडियो को वॉच नहीं किए हैं तो उस वीडियो को आप जरूर देखें, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ रहेगा। उसमें आपको बताया गया है Types of Vrf system में कि अपना cooling type Vrf system, heat pump Vrf system, heat recovery Vrf system. तो आज जो आप देख रहे हैं ये हमारा Heat Recovery Vrf system है। ये वो दोनों सिस्टम का अपडेटेड वर्जन है। अपना Cooling type Vrf system में क्या है कि सिर्फ और सिर्फ आप कूलिंग को प्राप्त कर सकते हैं जब वो सिस्टम को आप लगाते हैं। तो उसी तरह से अगर आप Heat Pump Vrf system लगाते हैं तो उसमें क्या ऑप्शन है कि या तो आप ठंडे के दिनों में गर्मी ले सकते हैं पूरा का पूरा इंडोर यूनिट, क्योंकि इसमें मल्टीपल इंडोर यूनिट हम लोग यूज करते हैं। तो आप या तो गर्मी ले सकते हैं या फिर ठंडा ले सकते हैं। एक टाइम में आप ठंडा और गर्मी नहीं ले सकते हैं। जो कि Heat Recovery Vrf system में क्या होता है, एज ए टाइम में आप जो है हीट भी ले सकते हैं और कूल भी ले सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसका ऑब्जेक्टिव तीन चीज है, कूलिंग एंड हीटिंग साइकिल, और दूसरा हमारा ओनली कूलिंग साइकिल, और तीस जो, तीसरा जो है ओनली हीटिंग साइकिल। तो ये तीनों साइकिल को आप यूज कर सकते हैं Heat Recovery Vrf system में। जो अदर सिस्टम जो इसका लगाया हुआ है वो सिस्टम में आप यूज नहीं कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पर हम एक ड्राइंग बनाए हैं और ये कैसे वर्क करता है ये हम इसके बारे में एक एक करके आप लोग को बताएंगे, सबका फंक्शन बताएंगे कि अगर आप जब हीट मोड में चलाएंगे तो उस टाइम आप हमारा यूनिट का कंडीशन क्या होता है, और जब आप कूल मोड में चलाएंगे उस टाइम किस कंडीशन में आपको देखने को मिलेगा, और हीट और कूल जब दोनों एक साथ यूज होएगा उस टाइम ये सिस्टम कैसे वर्क करेगा। तो एक एक करके हम जानेंगे। तो सबसे पहले इसमें कुछ जो अपना डिवाइस लगाए हुए हैं उसके बारे में जान लेते हैं। ये हमारा कंप्रेसर है, जो आपको इन्वर्टर टाइप कंप्रेसर रहता है, स्क्रोल कंप्रेसर, जो वी एफ डी के जरिए रन करता है। इसका जो पीछे वीडियो है, इस वीडियो में बहुत सारा कुछ डिक्लेयर बताया गया है, और introduction of Vrf system में और Types of Vrf system में कैसे कैसे वर्क करता है, क्या क्या डिवाइस उसमें लगाए हुए होते हैं, उसको जरूर आप वॉच करें। अगर एक ही वीडियो में हम टोटल बताएंगे तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, इसलिए हम इसको सेपरेट बताते हैं। ये हमारा इन्वर्टर टाइप स्क्रॉल कंप्रेसर है, और दूसरा ये जो आप देख रहे हैं ये एक्यूमुलेटर्स है, एक्यूमुलेटर यहाँ पर लगाया हुआ है। और उसके बाद ये जो आप देख रहे हैं ये गोल जो यहाँ बनाया हुआ है ना, ये हमारा रिवर्सिंग वाल्व है, ठीक है। इसके अंदर दो सोलेनॉइड वाल्व लगे हुए होते हैं। ये हमारा रिवर्सिंग वाल्व है, और ये किस इसका वर्क क्या है, काम क्या है, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। दूसरा यहाँ पे देख रहे हैं ये hot gas line, suction line, liquid line, तीन लाइन है, मतलब इसको थ्री पाइप सिस्टम भी इसको बोला जाता है।
ठीक है। इसको थ्री पाइप सिस्टम, जो कि अदरवाइज जो भी हम यूनिट बताए हैं उसमें दो पाइप होता है, two pipe two pipe system उसको बोलते हैं, बट ये जो यूनिट है इसको थ्री पाइप सिस्टम बोलते हैं। दूसरा ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे इस तरह से बनाया हुआ है ना, ये हमारा रेफनेट है। इसको रेफनेट के नाम से जाना जाता है या वाई जॉइंट बोल सकते हैं। इसमें क्या है, रेफ्रिजरेंट एक इंडोर यूनिट ले सकते हैं, दूसरा वहां से आगे बाईपास कर सकते हैं इसके जरिए। तो इसको हर कंपनी जो है जो अपना वीआरएफ सिस्टम बनाती है और डिफरेंट डिफरेंट नाम से इसका मेंशन करती है। रेफनेट से इसको जानते हैं, दूसरा हम लोग मल्टी किट से नाम से जानते हैं, सेपरेशन ट्यूब के नाम से जानते हैं, वाई जॉइंट के नाम से जानते हैं। ये हम आपको बता दें कि कोई अगर पूछ दे किसी दूसरे नाम से तो आप जाने कि इसी चीज के बारे में बोला जा रहा है। ये हमारा रेफनेट हो गया। ये जो आप बॉक्स टाइप जो देख रहे हैं ना, ये बॉक्स टाइप, ये हमारा ब्रांच कंट्रोलर है, ठीक है। इसके अंदर अभी आप प्रैक्टिकल में जब आप इस चीज को देखेंगे ये बॉक्स को, तो ये एक लंबा जैसा ऐसा होता है बॉक्स बना हुआ, उसके अंदर तीन पाइप को एंटर कराया जाता है और दो पाइप को उससे आउट कराया जाता है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पे एक डिस्चार्ज लाइन का जो हॉट गैस लाइन है वो एंटर किया, सक्शन लाइन का एंटर किया, लिक्विड लाइन का एंटर किया, ये तीन पाइप एंटर किया, इधर से आगे से दो लाइन यहाँ पे आउट किया। तो ये हम समझाने के लिए इस तरह से ड्रॉइंग आप लोग को बना दिए हैं। बेसिकली आप थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा, लेकिन आप शुरू से लास्ट तक बने रहें तो आपको बहुत कुछ समझ में आ जाएगा। ये हमारा इंडोर यूनिट है, इधर में लगा हुआ तीन इंडोर यूनिट, हम लोग मल्टीपल इंडोर यूनिट यूज कर सकते हैं, एक से ज्यादा सिक्सटी तक यूज कर सकते हैं, उससे भी ज्यादा हम लोग लगा सकते हैं। तो ये इंडोर यूनिट है और ये हमारा आउटडोर यूनिट है, ठीक है ना। इसको हम लोग आउटडोर यूनिट बोल सकते हैं, आउटडोर यूनिट, ठीक है। अभी इसको हम स्पेसिफिक जो है इसको कंडेंसर नहीं बोल सकते हैं, इसको एवेपोरेटर नहीं बोल सकते हैं, because ठंडी के दिनों में क्या होता है कि ये हमारा एज ए कंडेंसर काम करता है, ये जो है ना हीट मोड में काम करने लगता है, और ये हमारा कूल मोड में हो जाता है, जो कि बाकी जो नॉर्मल यूनिट होता है ये कंडेंसर हम लोग बोलते हैं, जिसमें हमारा रेफ्रिजरेंट जो है हाई प्रेशर का रेफ्रिजरेंट जो है कंडेंस होकर के लिक्विड बनता है, वो कंडेंसर में बनता है। लेकिन यहाँ पे जस्ट अपोजिट है, यहाँ पे क्या है कि दोनों चीज यूज कर रहे हैं ना हम लोग, ठंडी भी ले रहे हैं और गर्मी भी ले रहे हैं ये यूनिट से, इसलिए हम लोग इसको एवापोरेटर कॉइल नहीं बोल सकते हैं, इंडोर यूनिट के नाम से जानिए, दूसरा आउटडोर यूनिट के नाम से जानिए। तो ये चीज आप टोटल डिवाइस देख लिए। अभी हम इसका स्टडी करेंगे, इसमें क्या होता है Heat Recovery Vrf System में, जैसा कि आपको हम बता दिए, cooling and heating cycle, only cooling cycle, और तीसरा है ओनली हीटिंग साइकिल। तो सबसे पहले हम स्टडी करेंगे कूलिंग एंड हीटिंग साइकिल, ये दोनों सिस्टम कैसे वर्क करता है। ये कंप्रेसर हो गया। कंप्रेसर का क्या काम है? सक करना और रेफ्रिजरेंट को डिस्चार्ज करना। ये सक्शन लाइन से आ रहा है रेफ्रिजरेंट इसमें और इसको ये डिस्चार्ज किया। ये डिस्चार्ज करने के बाद क्या होगा, ये रेफ्रिजरेंट कुछ इधर जाएगा और कुछ इधर आएगा। इसमें क्या होगा, ये जो बल्ब है ये बल्ब ओपन पोजीशन में रहेगा, सोलेनॉइड बल्ब। जैसा डिमांड कमांड मिलेगा उस हिसाब से ये ओपन एंड क्लोज हर जगह पे बल्ब हमारा होगा। जैसा आप इंडो यूनिट से उसको डिमांड देंगे उस हिसाब से वो आउट ऑफ सिस्टम में क्लोज होता है और ओपन होता है। अभी यहाँ से ऑटोमेटिक इधर गया रेफ्रिजरेंट, इधर जाने के बाद इधर में कंडेंसर में आया, ठीक है, ऐसा आउटडोर यूनिट में आया। आउटडोर यूनिट में आने के बाद रेफ्रिजरेंट जो है यहाँ पे ये राउंड इधर में कंडेंस होएगा रेफ्रिजरेंट। कंडेंस रेफ्रिजरेंट होने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं कि E E V electronic expansion valve, ठीक है, और N R V non return valve इसको बोलते हैं। एन आर वी का फुल फॉर्म होता है नॉन रिटर्न वाल्व। इसमें क्या होता है कि गैस जो है, गैस हो या पानी, जहां पे भी ये यूज किया हुआ है, ये वन वे सिस्टम इसको बोला जाता है, वन वे वाल्व बोला जाता है। ये एक बगल से जाने का रास्ता है, दूसरा इसमें आने का रास्ता नहीं है। तो यहाँ पे क्या है कि एन आर वी का जो डायरेक्शन है वो इसके डायरेक्शन है, मतलब कि इधर से जा सकता है रेफ्रिजरेंट। तो यहाँ पे बाईपास कर देगा इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन वाल्व को। ये रेफ्रिजरेंट जो है यहाँ पे कंडेंस होने के बाद जो लिक्विड रेफ्रिजरेंट बना, ये हमारा बाईपास होकर के रेफ्रिजरेंट इधर एन आर वी के जरिए इधर आएगा, लिक्विड लाइन में आ गया, ठीक है, इधर से बाईपास होकर के। अभी क्या है, यहाँ से जो डिस्चार्ज लाइन था, कुछ रेफ्रिजरेंट हमारा इधर भी आया, इधर भी गया, क्योंकि यहाँ पे लाइन ज्वाइंट है, तो रेफ्रिजरेंट हमारा इधर भी आया। इस सिचुएशन में क्या होगा कि इधर आने के बाद रेफ्रिजरेंट में आया, यहाँ से आने के बाद जब आगे गैस जाने के लिए सोचा तो यहाँ पे क्या है, ये रूम में हमको क्या चाहिए, कूलिंग चाहिए, ठीक है ना। लेकिन अगर हीट का रेफ्रिजरेंट जाएगा, हॉट गैस रेफ्रिजरेंट जाएगा, तो क्या है, यहाँ पे हीटिंग आएगा, इसलिए यहाँ पे इंटर नहीं करेगा। ये पोजीशन में ये वाल्व हमारा क्लोज रहेगा। रेफ्रिजरेंट क्या है, आगे ऐसे बढ़ेगा, ठीक है। आगे आने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, ये रूम में हमको हीटिंग चाहिए, ये जो रूम लगाया हुआ है ये रूम में हमको हीटिंग का डिमांड इसको मिलेगा, तो क्या होगा, ये वाल्व हमारा सोलेनॉइड वाल्व ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद ये सक्शन लाइन का जो वाल्व है ये क्लोज हो जाएगा। ये हीटिंग इधर से लाइन इधर आएगा, आने के बाद ये इधर से लाइन आएगा, आने के बाद क्या है, यहाँ पे रूम का जो भी जो भी ठंडा है, इंसान ठंडा है, जो भी सामान ठंडा है, ठीक है ना, वहां पे क्या है अपना हीटिंग को प्रोड्यूस करेगा। और उस कंडीशन में यहाँ जो वेपर जो हमारा रेफ्रिजरेंट आ रहा है डिस्चार्ज लाइन से, वो है कंडेंस होने लगेगा। कंडेंस होने के बाद जो है वापस इधर आएगा, आगे बढ़ेगा। <clears throat> Out करने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन वाल्व है और यहाँ पे एन आर वी लगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे एन आर वी का डायरेक्शन इस डायरेक्शन में है, तो क्या करेगा, रेफ्रिजरेंट जो है हमारा इस डायरेक्शन में आएगा, इलेक्ट्रॉनिक सस्पेंशन डिवाइस में नहीं जाएगा, because यहाँ पे डायरेक्शन इसका ओपन मिल रहा है एन आर वी, इसलिए इसमें नहीं जाएगा। ये क्या करेगा, जो हॉट गैस लाइन आया इधर में, जो भी रेफ्रिजरेंट कंडेंस होने के बाद एन आर बी से होते हुए वापस इधर लिक्विड लाइन में आएगा, ठीक है। यहाँ पे लिक्विड लाइन में आ गया। लिक्विड लाइन में हमारा कंडेंसर साइड से भी लिक्विड आ रहा है और ये रेफ्रिजरेंट भी लिक्विड आया था। अभी ये जो रेफ्रिजरेंट है या तो इसके अंदर एंटर कर सकता है या इसके अंदर एंटर कर सकता है, कहीं भी एंटर कर सकता है। इधर से भी रेफ्रिजरेंट आ रहा है, अपना कंडेंसर से भी रेफ्रिजरेंट आ रहा है। तो अभी हम यहाँ पर एक डिसाइड कर लेते हैं कि यहाँ पे ये यूनिट में गया, हाँ तो बहुत सारा मल्टीपल यूनिट लगे हुए रहेंगे, लेकिन यहाँ पे क्या करते हैं कि ये रेफ्रिजरेंट जो है लिक्विड रेफ्रिजरेंट जो हमारा लिक्विड लाइन में आया, यहाँ से वापस होकर के ये दूसरे रेफ्रिजरेंट में आ गया, क्योंकि यहाँ पे कूलिंग चाहिए ना, कूलिंग चाहिए तो इसके लिए हमको लिक्विड रेफ्रिजरेंट चाहिए। तो यहाँ से होते हुए वापिस इधर आएगा, ये सोलेनॉइड वाल्व ओपन रहेगा और इधर से होते हुए यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन डिवाइस में यहाँ पे आएगा, इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन वाल्व में, because यहाँ पे एन आर बी का जो डायरेक्शन है वो चेंज है, इस एन आर बी में वो इंटर नहीं करेगा क्योंकि यहाँ पे ओपन पोजीशन में था, यहाँ पे इसका क्लोज पोजीशन में है। इधर से रेफ्रिजरेंट जा रहा है ना, अभी हमारा ये पोजीशन में रेफ्रिजरेंट जो है हमारा इधर से जा रहा है, इधर से जाएगा तो ये क्लोज मिलेगा, ये ओपन मिलेगा। अब ये इसको बोलते हैं as a refrigerant control device हमारा जो है ये भी इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन वाल्व। इसमें क्या होता है, जितना डिमांड है रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से ये क्या करेगा, रेफ्रिजरेंट का प्रेशर को टेम्परेचर को घटा देगा ये, और उसके बाद यहाँ पे बहुत लो प्रेशर लो टेम्परेचर का रेफ्रिजरेंट अंदर करेगा अपना रूम में, और वहां पे क्या है जो भी सामान आसपास वस्तु रखा हुआ है उससे हीट ले करके और ये रेफ्रिजरेंट जो है खुद को बॉईल कर लेगा, समझ गए। यहाँ पे जो भी सामान रखा रहेगा वो ठंडा हो जाएगा, इंसान बॉडी रहेगा जो अपना हीट निकालता है वो भी इंसान ठंडा हो जाता है। तो ये रेफ्रिजरेंट जो है बॉईल कर जाएगा। बॉयल करने वेपर कंडीशन होने के बाद अभी यहाँ पे क्या होगा, ये वेपर होकर के इधर आगे बढ़ेगा, आगे निकलेगा इंटरनेट से। ये निकलने के बाद यहाँ पे ये जो हीटिंग का लाइन तो क्लोज है, ये सक्शन लाइन में आएगा, ठीक है ना। ये वाल्व हमारा ओपन है। कूलिंग टाइम में हमारा लिक्विड लाइन का और सक्शन लाइन का वाल्व ओपन रहेगा। हीटिंग टाइम में इजी आप याद रखें कि हीटिंग का वाल्व ओपन रहेगा और लिक्विड का लाइन सक्शन लाइन क्लोज रहेगा, सक्शन लाइन में नहीं जाएगा। यहाँ पे सक्शन लाइन में रेफ्रिजरेंट आया और ये आने के बाद वापस सक्शन लाइन में यहाँ पे आ गया। ये सक्शन लाइन से होते हुए क्या है, इधर का भी रेफ्रिजरेंट कूलिंग मिल रहा था, ये भी सक्शन लाइन से रेफ्रिजरेंट इसमें एंटर कर जाएगा। जो भी है रेफ्रिजरेंट इधर आने के बाद किधर आएगा, यहाँ पे आएगा एक्यूमुलेटर में। एक्यूमुलेटर में क्या काम होता है, एक्यूमुलेटर में एक्यूमुलेटर सिर्फ लगाने का रीजन यही है कि जो भी हमारा लिक्विड रेफ्रिजरेंट जो हो जाता है, अब बहुत टाइम है कंडेंस नहीं हो पाता है क्योंकि अपना हीटिंग भी मिल रहा है, कूलिंग भी ले रहे हैं, आदमी सिस्टम लगाया हुआ है, तो उसमें कंडेंस रेफ्रिजरेंट अच्छा से नहीं हो पाता है, तो उस सिचुएशन में लिक्विड रेफ्रिजरेंट रह जाता है, वेपर पूरा नहीं हो पाता है। तो अभी क्या है, एक्यूमुलेटर में पूरा रेफ्रिजरेंट आया तो जो लिक्विड रेफ्रिजरेंट रहेगा ना वो नीचे बॉटम साइड में आ जाएगा, नीचे में आ जाएगा, और वेपर रेफ्रिजरेंट जो है हमारा ऊपर हो जाएगा। तो ये हमारा वेपर रेफ्रिजरेंट यहाँ से क्या करेगा, ये आया, आने के बाद क्या होगा, ये सब कर लेगा। ये जो देख रहे हैं ना, ये ऊपर मुंह, यहाँ से क्या कहते हैं रेफ्रिजरेंट को इंटर करेगा, इसमें करेगा और वापस कंप्रेसर में ले लेगा। और बाकी दूसरा में हम बताए हैं ऑयल सेपरेटर भी रहता है, इसमें नहीं दिखा है आपको। ऑयल सेपरेटर से ऑयल को जो है इधर में वापस कंप्रेसर में आता है, डिस्चार्जर में लगा हुआ रहता है। तो ये क्या है, कंप्रेसर सक्शन से रेफ्रिजरेंट को सक करेगा फिर वापस डिस्चार्ज करेगा। तो ये प्रोसीजर जो है हमारा प्रोसेस चलते रहेगा हीटिंग एंड कूलिंग साइकिल में। आपको समझ में आ गया होगा कि हीटिंग के टाइम जो है जिस इंडोर यूनिट में हीटिंग चाहिए वो हीटिंग का लाइन से हीटिंग का वाल्व ओपन रहेगा, हीटिंग जाएगा और बाद में लिक्विड बन के लिक्विड लाइन में वापस आ जाएगा। कूलिंग के लिए क्या होगा, उस टाइम में हमारा लिक्विड लाइन ओपन रहेगा और उसके बाद लिक्विड लाइन ओपन रहेगा और सक्शन लाइन ओपन रहेगा, हीटिंग का लाइन हमारा क्लोज रहेगा। तो ये था हमारा कूलिंग एंड हीटिंग साइकिल। अभी हम जानेंगे अगर ओनली हीटिंग यूज करने के लिए, ओनली हीटिंग के लिए क्या प्रोसीजर है, हीटिंग साइकिल में कैसे वर्क करता है। अभी हम लोग ओनली हीटिंग साइकिल देखेंगे। ये जो हमारा जो है ना हीट मोड में टोटल यूनिट को हमको चलाने का है, तो हीट मोड में क्या प्रोसीजर होएगा, ठीक है। अच्छा हाँ, heating cycle, only heating cycle पे हम लोग चलाएंगे। तो इसमें क्या होगा, कंप्रेसर जब यहाँ से डिस्चार्ज करेगा रेफ्रिजरेंट को, डिस्चार्ज करने के बाद इधर पे आएगा, तो ये जो हमारा रिवर्सिंग वाल्व में जो है ना, ये एक नंबर का जो हमारा ये वाल्व है, ये सोलेनॉइड वाल्व, ये हमारा क्लोज हो जाएगा और ये वाला ओपन रहेगा। लेकिन ये इधर नहीं आ सकता because ये क्लोज है। यहाँ से जो रेफ्रिजरेंट डिस्चार्ज लाइन का जो आ रहा है, ये जो हमारा है यहाँ पे क्लोज कर दिया, बंद कर दिया। ये जो जो भी रेफ्रिजरेंट है ये हमारा इधर हॉट गैस जो लाइन है ये हमारा इधर जाएगा डिस्चार्ज लाइन से। ये इधर आने के बाद आपको हीटिंग मोड में मालूम है, इसका पहले हम बताएं कि हीट का जो सोलेनॉइड वाल्व रहेगा ये हमारा ओपन रहेगा, ठीक है। अभी क्या है हमारा ये हॉट गैस लाइन जो है हमारा इसके अंदर इंडोर यूनिट के अंदर एंटर करेगा। तो यहाँ पे जो भी हमारा रूम का टेम्परेचर डाउन रहेगा तो यहाँ पे हीट मिलने के बाद हीट प्रोड्यूस करके वापस जो रेफ्रिजरेंट जो है वेपर से लिक्विड में बन जाएगा, ठीक है। वेपर से लिक्विड में बनने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं एन आर वी का लाइन जो है हमारा ओपन है। ये अपना इलेक्ट्रॉनिक सस्पेंशन वाल्व का लाइन को बाईपास करके एन आर वी के जरिए इधर वापस आएगा लिक्विड लाइन में, लिक्विड लाइन में इधर आ गया, ठीक है। वापस हीटिंग से इधर अंदर गया, सेम प्रोसीजर हुआ, इधर में भी सेम प्रोसीजर। अपना लिक्विड लाइन से टोटल जो रेफ्रिजरेंट लिक्विड हो करके वेपर से लिक्विड बन के, क्यों अंदर में कंडेंस हुआ रेफ्रिजरेंट जो हमारा कंडेंस हुआ अंदर में हीटिंग प्रोड्यूस करने के लिए, तो वहां पर ठंडा था। तो अभी लिक्विड लाइन से ये लिक्विड लाइन का जो रेफ्रिजरेंट है ये क्या होगा, ये पोजीशन में इधर आएगा, ठीक है। इधर आने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं एन आर वी का जो डायरेक्शन है ये हमारा अपोजिट डायरेक्शन में, ये क्लोज डायरेक्शन में, इधर से रेफ्रिजरेंट जो हमारा इंटर इसमें नहीं करेगा। अभी यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक सस्पेंशन वाल्व जो है यहाँ पे ये काम करेगा। और इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन वाल्व का क्या काम है कि ये हमारा हाई प्रेशर को लो प्रेशर में कन्वर्ट कर देता है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन वाल्व जो है यहाँ पे प्रेशर और टेम्परेचर को पूरा डाउन कर देगा। एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर से भी यहाँ पे डाउन करने के बाद जो यहाँ पे इधर आएगा हीट एक्सचेंजर में, यहाँ पे हीट को अपना यहाँ पर रेफ्रिजरेंट कंडेंस हो जाएगा। कंडेंस क्योंकि यहाँ पे एक्सपेंशन वाल्व लगाया हुआ है ना, तो एक्सपेंशन वाल्व प्रेशर को बहुत ज्यादा लो कर देगा, तो आउटसाइड का टेम्परेचर से भी लो टेम्परेचर कर देगा ये, इसलिए यहाँ पे रेफ्रिजरेंट हमारा कंडेंस हो जाएगा। और यहाँ पे ये कंडेंस होने के बाद ये जो वाल्व है हमारा ये ओपन है, यहाँ पे देखो ऊपर क्लोज था इसलिए रेफ्रिजरेंट इधर इंटर नहीं किया, लेकिन यहाँ पे हमारा ये लाइन जो है सोलेनॉइड वाल्व ओपन मिलेगा। तो इस कंडीशन में रेफ्रिजरेंट वापिस हमारा ये लिक्विड इधर जाने के बाद वेपर बंद करके वापस जो है हमारा एक्यूमुलेटर में आ जाएगा। एक्यूमुलेटर में यहाँ पे रेफ्रिजरेंट सक करके वापस कंप्रेसर में चले जाएगा। तो ये प्रोसीजर हमारा हीटिंग साइकिल को हो गया। अब हम लोग ये कूलिंग साइकिल का स्टडी करेंगे, ठीक है ना। ये कूलिंग साइकिल का स्टडी करेंगे। ये हमारा जो भी अपना इंडोर यूनिट है ये सब हमें इधर में कूलिंग चाहिए, ठीक है। तो कूलिंग में ये कैसे हमारा सिस्टम काम करेगा। कूलिंग सिस्टम में जो हमारा रिवर्सिंग वाल्व में है, ये एक नंबर का वाल्व जो है, ये जो वाल्व देख रहे हैं ये ओपन हो जाएगा और ये वाला हमारा क्लोज हो जाएगा, ठीक है। अभी यहाँ से कंप्रेसर रेफ्रिजरेंट को डिस्चार्ज किया, ठीक है, सेम प्रोसीजर है, बस थोड़ा सा चेंजेस है। यहाँ पे कंप्रेसर रेफ्रिजरेंट को डिस्चार्ज किया, डिस्चार्ज आएगा हॉट गैस लाइन से, रेफ्रिजरेंट इधर जाएगा इधर जाएगा, लेकिन इधर में आपको कहीं भी उसको डिमांड नहीं है, क्योंकि पूरा का पूरा इसको कूलिंग चाहिए, इसलिए हॉट का लाइन जो है पूरा बंद है। तो यहाँ पे इधर में रेफ्रिजरेंट इंटर नहीं करेगा, ये जो भी रेफ्रिजरेंट है वापस इधर में आएगा और ये रेफ्रिजरेंट इधर से होते हुए यहाँ आउटर यूनिट में, कंडेंसर में, आउटर यूनिट में आएगा। आउटर यूनिट में यहाँ पे हीट एक्सचेंज होएगा, कंडेंस होएगा रेफ्रिजरेंट हमारा जो हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर का जो रेफ्रिजरेंट है वो यहाँ पे low pressure low temperature liquid में बन जाएगा, जो कि वेपर कंडीशन में रहता है। तो ये वापिस इधर आने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एन आर बी का जो लाइन है ये हमारा क्या है, राइट राइट वे में है। यहाँ पे मतलब इधर से जाने का रास्ता है, इधर ये अपोजिट रहता तो इधर से जाने का रास्ता नहीं रहता। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन वाल्व को बाईपास करते हुए एन आर बी के जरिए जो लिक्विड रेफ्रिजरेंट है ये हमारा लिक्विड लाइन से इधर आते हुए यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। इधर से रेफ्रिजरेंट हमारा लिक्विड लाइन से रेफ्रिजरेंट इधर आया, लिक्विड रेफ्रिजरेंट इधर आया। इधर आने के बाद यहाँ पे जब आएगा तो ये इंडोर यूनिट हमारा एक है, एक नंबर इंडोर यूनिट में हमें कूलिंग चाहिए, दो में चाहिए, तीन में चाहिए, तीनों में कूलिंग चाहिए। ये इधर से ब्रांच कंट्रोलर में आएगा। ब्रांच कंट्रोलर में जो भी डिमांड रहेगा कूलिंग का, हीटिंग का, ठीक है, तो उस हिसाब से ये काम करेगा। तो यहाँ पे कूलिंग का डिमांड है तो इसलिए लिक्विड लाइन का वाल्व ओपन रहेगा, हीटिंग का वाल्व क्लोज रहेगा। अभी इधर आने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं एन आर बी का डायरेक्शन उल्टा है, ये डायरेक्शन से रेफ्रिजरेंट इंटर नहीं करेगा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक सस्पेंशन वाल्व से इंटर करेगा। जितना डिमांड रहेगा उसके हिसाब से रेफ्रिजरेंट का इसके अंदर फ्लो कराया जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक सस्पेंशन वाल्व, ये हमारा एक्सपेंशन वाल्व लगाया हुआ है तो उस हिसाब से रेफ्रिजरेंट इधर आएगा और वहां पे जो भी <clears throat> temperature रहेगा आसपास रखी वस्तु से, जो भी इंसान से, वो हीट को ऑब्जर्व करके रेफ्रिजरेंट को यहाँ बॉईल कर लेगा, वेपर में बन जाएगा। वेपर बनने के बाद वापिस जो है हमारा यहाँ ब्रांच कंट्रोलर में आ जाएगा। ब्रांच कंट्रोलर में यहाँ पे सक्शन लाइन के जरिए रेफ्रिजरेंट जो है सेम इधर से निकल के सक्शन लाइन में आएगा, फिर इधर से निकल के सक्शन लाइन में आ करके वापिस सक्शन लाइन हमारा किधर जाएगा, एक्यूमुलेटर में आएगा। यहाँ पे देख रहे हैं ना, इधर से सक्शन लाइन से ये घूमते हुए वापिस एक्यूमुलेटर में आया और यहाँ पे रेफ्रिजरेंट जो है, जो भी लिक्विड रेफ्रिजरेंट रहेगा वो नीचे आ जाएगा, डाउन में आ जाएगा और वेपर रेफ्रिजरेंट ऊपर रहेगा और ये कंप्रेसर वापस सक कर लेगा। तो सेम कंडीशन में फिर वापस से डिस्चार्ज करेगा और ये प्रोसेस साइकिल चलते रहेगा, कूलिंग का, हीटिंग का, और एक साथ में हीटिंग एंड कूलिंग कैसे काम करेगा। तो ये चीज हम आपको बताया, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कहीं डाउट किसी तरह समझ में नहीं आया तो आप कमेंट में मैसेज करें, हम बताने की कोशिश करेंगे। और और भी आप किसी टॉपिक पे चाहते हैं जानने के लिए, उसके लिए भी आप मैसेज करें, कमेंट्स करें, और ये वीडियो कैसे लगा उसके बारे में आप जरूर बताएं। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं हम आपको दूसरे टॉपिक के साथ। ना आप ख्याल रखें।